Hello students, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे, मैं आर्थी और मैं आप सभी का physics को रुपहार्दिक स्वागत करती हूँ जहां पर आप पढ़ते हैं, graduation के लिए chemistry और physics और आज की आपकी class है B.A.C. second semester students के लिए जिसमें आपकी book चल रही है bio organic and medicinal chemistry book के अंदर unit 1 हम complete कर चुके है, unit 2 के बारे में डिसक्स कर रहे था, unit 2 है आपकी chemistry of proteins, तो proteins के अंदर हम ने इसमें last time पर protein की structure के बारे में बात कीती, जैसे primary structure, secondary, tertiary, quaternary structure इनके बारे में डिसक्स किया था, और आज हम इसमें बात करेंगे determination of primary structure of peptide, peptide की structure के बारे में बात peptides क्या है, अब मैं आपको एक चीज बता दू, जिनोंने last वाली class attend की थी, last वाला, जो lecture number 11 था आपका, वो आपने जिसने भी देखा है, वो समझ गए होंगे कि ये हम peptide को लेकर discuss क्यों कर रहे हैं, last time पर मैं आपको बता देती हूं, जिसने ना भी देखा हो, वो भी सुन ल कि peptide आपस में bond बनाते हैं, और peptide क्या है, इसमें एक पूरी chain की तरह है, peptide किस तरह से होता है, क्या structure है, उनको लेकर इसमें हम आज deeply discuss करेंगे, तो आज हम start करते हैं, सबसे पहले protein को लेकर ही start करेंगे, क्यों है protein को लेकर starting आपकी यहां से, क्यूंकि हम बिटक यूनिट के बारे में डिस्कुस करें, जो है आपकी protein, तो protein ही आपको हिहां से क्या होने वाला में, protein are made of many amino acids, यह आप सभी जानते होगी, बहुत सारे amino acids से जुड़कर आपका protein बना होता है, जैसे last time पर जो पढ़ाया था primary structure उसमें example दिया था न, insulin का example दिया था, कितने amino acids से मिलकर बनता insulin, बताओ, यह comment करोगे आप, कि बहुत सारे amino acids से मिलकर क्या बनता है, आपका protein बनता है, जो आपस में peptide linkage के थ्रू जुड़े होते हैं, किसके थ्रू जुड़े होते हैं, peptide linkage के थ्रू, अब peptide linkage होती कैसे है, जैसे last बताया था आपको कि C-O-N-H group होता है, present किसी भी structure में, क तो उसको ले, वो होती है, आपकी peptide linkage, क्या होती है, वो peptide linkage, अब देखो, यहाँ पर जब हम बात कर रहे हैं, कि इनकी structure के बारे में, अब peptide की structure के बारे में discuss करेंगे, तो मैं आपको बताती हूँ, peptide की structure कैसी होती है, अब आगे देखो, इसमें हाँ से, अब जो main चीज स् के लिए आपका introduction हो गया, अब देखो, इसमें क्या बताया गया है, इसमें बताया गया है, N-terminal, N-terminal, and C-terminal, N-terminal and C-terminal amino acid, अब यह terminals कहां से आगे, confused होने वाली कोई भी चीज नहीं है, C-terminal amino acid, amino acid, residue, देखो, अब यह जो peptide linkage है, जिसमें आपके क्या चुड़े होते हैं, bond बने होते हैं, hydrogen bonding present होती है, उसमें, वो आपके दो parts में, दो terminal में हमने उसको बाटा हुआ है, दो terminal में कैसे, जैसे, मैं आभी आपको एक example दूँ, example में क्या ले लेते हैं, यह, NH2, CH2, C double bond O, यहाँ पर हो जाता है, आपका यह, NH, CH, CH3, यहाँ पर आपका carbon, oxygen, इस तरह से आगे इसमें जुड़ते चले जाते हैं, क्या जुड़ेंगे, group, जैसे, यहाँ पर एक group यह हो गया, एक group यह हो गया, इसी तरह से आगे क्या होते जाएंगे, और group पैड होते चले जाएंगे, यहाँ पर हो गया NH, यह CH, यहाँ पर एक side हो गया आपका, COOH, ठीक है, और यहाँ पर एक और group जुड़ेगा, CH3 जोड़ लो या फिर एक और कोई phenyl group जोड़ लो इसमें, अब यह क्या है, हमने जो इतना बड़ा है हाँ पर name लिखा हुआ है, name बिल्कुल सिंपल है इसका, यह आपका peptide linkage रिप्रेसेंट करता है, अब देखो इसमें terminal की अगर मैं बात कहूँ, टर्मिनल, यह क्या है, टर्मिनल, देखो, टर्मिनल इसमें देखो, हम किस तरह से define करेंगे, देखो, एक group आपका यह जुड़ा है, एक group आपका, यह जुड़ा है यहां से, और दूसरा group आपका, यह यहां से यह जुड़ा हुआ है, इसमें एक और carbon आता है, क्या आता है, एक और कारवन यह हो गया CH2 और फिर यहां पर फिनाइल ग्रूप प्रेजेंट होता है आपका यहां से तो यहां पर देखो दो टर्मिनल हो गए एक साइड आपका NH2 ग्रूप जुड़ा हुआ है एक साइड आपका CWH ग्रूप जुड़ा है इनके बेसिस पर हमने इसको चीज बताती हूं NH2 ग्रूप मतलब N-Terminal और दूसरा C-Terminal क्या है C-Terminal वह है जहां पर आपका कारबॉक्सली ग्रूप जुड़ा हुआ हो कौन से ग्रूप जुड़ा हुआ हुआ कारबॉक्सली ग्रूप और एक चीज बताती हूं N-Terminal always left hand side पर प्रेजन्ट होता है यह left hand side और जशसे इस तरह से देखेंगे यह वाला कौन सा हैं बैट रहा है यह लेफ्ट है यह राइध है तो यह कौन सा हो जाएगा या फिर इसी में आप शो कर सकते हो कि यह क्या है आपका लिफट हैंड साइड पर प्रेजन और यह क्या है आपका यह है आपका C terminal कौन सा terminal है C terminal है और ये always कौन सी side present होगा right hand side पर present होगा कहा present होगा right hand side पर present होगा समझ में आगे इतनी बात terminal पता चल गया अब peptide भी पता चल गया होगे ये जो आपकी structure है ये peptide की structure है इस तरह से आपके क्या होते है peptides जुड़े होते है अब हम क्या करेंगे कुछ उनका analysis भी करेंगे analysis किस तरह से करोगे कि जैसे N terminal अलग बनाएंगे C terminal अलग बनाएंगे ये कैसे करेंगे हम इसके methods दिये हुए है Sanger ने कुछ methods दिये थे जिसमें आपके क्या दिखाया गया है जिसमें आपके इस तरह से एक peptide की structure ली जिसमें से हमने terminals को अलग अलग किया है N terminal अलग बनाएंगे C terminal अलग बनाएंगे उसके लिए कुछ methods दिये हुए है तो इतना कुछ खास नहीं है ये बस इसमें main क्या है अगर आता है by chance तो इसमें reaction पूछी जाती है जो हम अभी बताएंगे कि C terminal क्या find करो N terminal find करो इस तरह से आता है कि ये आपको peptide दिया जाएगा और उसमें से N terminal निकालो C terminal निकालो उसका बस वो method दिया जाएगा ठीक है पहले आप क्या करो पहले आप इसका screenshot लिलो ये हो गया screenshot लो इसका देखो बटा अब इसमें आगे अब मैं आपको बताऊंगी अलग-अलग terminal कैसे गेन करते हैं अलग-अलग terminal को किस तरह से determine करते हैं हम ये बताएंगे अब आपको इसमें एक method दिया है बटा हर चीज के लिए दो method दिये हुए इसमें जैसे अभी मैंने आपको N-terminal और C-terminal के बारे में बताया ना तो N-terminal के लिए अलग method दिया हुआ और C-terminal के लिए इसमें अलग method दिया हुआ जैसे N-terminal को लेकर इसमें दो method दिये हुए एक first method है आपका DNFB method अब यह method है क्या मैंने आपको बताया यह सेंगर के थू दिया गया था जिसने आपको क्या दिया था सेंगर ने एक और थियोरी दी ती किस चीज को लेकर दी थी वो भी आप बताएंगे बताया हुआ है हमने आपको यह से ठीक है अब देखो यह DNFB क्या है Dynitro Fluorobenzene है Dynitro Fluorobenzene की reaction अभी जो हमने इतनी बड़ी structure लिखी दी न उसके साथ करेंगे और वहाँ से उसके साथ भी कौन सा main part लेंगे main part आपको लेना है N-terminal वाला क्या लेना है N-terminal वाला वहाँ से आपको अलग चीज बनानी है ठीक है कैसे बनाओगे सबसे पहले तो यह लिखो लिख लो इसमें की सैंगर के थूरू दिया गया था यह ठीक है और यह क्या है DNFB का यहाँ पर यह DNFB है 2-4 position पर होता है 2-4 dinitro fluorobenzene ठीक है योगेस का नेम आगे देखो अब इसमें 2-4 dinitro fluorobenzene बनाओ यहां से यह होगे हैं से F यह होगे इसकी 2 position इसके लिए किसके लिए इस वाले ग्रूप के लिए फर्स्ट यह है इस ग्रूप के लिए सेकंड यह हो जाएगा और फॉर्थ पोजिशन यह हो जाएगी यह क्या है NO2 है यहां पर क्लियर है अब इसकी रियक्शन आप कराओगे जो हमने अभी यहां पर लिखा था यह पैप्टाइड लिंके जो बनाया था और उसका भी N-Terminal में लेंगे आपका N-Terminal में क्या है NH2 जुड़ा हुआ है H-H को खोल कर लिख लेंगे ताकि हमें बॉंडिंग करने में आसानी हो और क्या है आपका फिर बीच में CH गुरूप जुड़ा था आपका फिर CH गुरूप से एक CH3 गुरूप या कोई अलकाइल गुरूप ले सकते हो और फिर दूसरा क्या था उसमें CO गुरूप जुड़ा हुआ था इस तरह से फिर यहां पर फिर NH फिर यहां पर CH2 था और इस तरह से गुरूप यह क्या था आगे बढ़ता जा रहा था अब देखो हमने यहां पर लगा दिया है डैश क्या यह डैश की आगे की चीज अतनी बढ़ती चली जा रही है कुछ भी यहां पर आगे इसमें क्या है और लिंक के जुडिविया हमें फिल आल क्या लेना है N-Terminal की बात कर रहे है तो हम N-Terminal ही यहां पर लेंगे ठीक है तो अब यहां से reaction किस तरह से करेंगे अब देखो reaction इ साथ जब react करेगा तो यहां से HF बहार हो जाएगा और यह वाला जो चीज है यह आपकी यहां पर आकर जुड़ जाएगी और यह एक नया अलग compound बना लेगा ठीक है reaction करो यहां पर क्या होगा HF अलग होगा यह माइनस करोगे HF और यह चीज आपकी as it is F की जगा आकर जुड़ जाएगी यहां पर बना दे यहां से क्या हो जाएगा NO2 ऐसे का इसी ही है benzene ring के भी ऐसी की ऐसे ही है यहां पर है आपका NO2 और यहां से कौन जुड़ा है यह वाला ग्रूप NHCH यह R यह C double bond O और यह चीज आपके ऐसे के ऐसे ही चल रही है ठीक है clear है first reaction complete हो गई है first reaction हो गई है complete first method complete हो गई है अब इसका name बताओ name क्या लिखेंगे इसका बहुत प्यारा सा name है इसका जतना प्यारा है उतना खतरनाग भी है जैसे यह क्या है two four position पर क्या है नाइट्रो ग्रूप जुड़ा हुआ है तो यहां पर क्या हैगा डाई नाइट्रो क्या हैगा डाई नाइट्रो यह क्या है कौन सा ग्रूप है यह फिनाईल ग्रूप है किया जुड़ा हुआ है phenyle group जुड़ा हुआ है dinitrophenyle derivative है किसका derivative है amino acid के n terminal का फीक है तो यहाँ पे इसका name क्या हो जाएगा dinitrophenyle derivative of n terminal amino acid dinitrophenyle derivative of derivative of N-terminal amino acid कितना dangerous name है आसान भी है N-terminal amino acid दिख जाएगा दर से हाँ amino यह जाएगा acid ठीक है करना कुछ नहीं है देखो ये group आपका ऐसे काई सी है group आके कौन जुड़ा ये जुड़ा हुआ ये किसका derivative है amino group का derivative है terminal कौन सा लिया है NH2 free group है तो N-terminal जुड़ा हुआ है फर्स्ट method हो गया है complete इसके बाद second method बताएंगे आपको पहले आप first method को note down करिए second method है इसमे admins method admins method क्या कहता है admins method में आपको वही जो आपका ये peptide है peptide के N-terminal की reaction आप कराओगे किसके साथ phenyl thio isosynate के साथ आप इसकी reaction कराओगे और इसकी reaction बिटा catalyst की presence में होती है और वो catalyst क्या है यहाँ पर आपको लेना है diluted alkali की presence आपको यहां से लेनी है क्या लोगे? diluted alkali की presence लोगे जैसे आप क्या ले लो यहां से इस तरह से ले लो इसकी presence लोगे अब देखो reaction किस तरह से होगी इसकी reaction बिल्कुल different होगी जैसे आपने first वाले method में किया था जो आपका क्या था? DNFB method था उससे बिल्कुल different तरह से होगी उसमें तो आपका HF निकल गया था लेकिन यहां से क्या remove करोगे? यहां से आपका remove नहीं होगा यह group आपका combine हो जाएगा लेकिन किस तरह से? देखो जैसे आपका NH2 group है क्या है यहां से यह आपका? NH2 group है अब यह जो NH2 group है इसकी reaction आप कराओगे यह आपका जुड़ जाएगा किस से जुड़ेगा? यह आपका जुड़ेगा carbon से कार्बन से किस तरह से जुड़ेगा? देखो बहुत simple है जैसे आपका H2 हो है इसको ions में break करो H plus में और OH minus में यह आपका इस तरह से ions में break होता है यह आप सभी जानते हो इसी तरह से आप क्या करोगे? इसको ions में break करोगे तो किस में तोड़ोगे? किस में break होगा? यह नहींच में और H में break होगा इहाँ पर क्या बचा? एक H आपने यहाँ निकाल लिया एक H बचा हुआ है ठीक है? अभी एक H बचा हुआ है यहाँ पर ठीक और अब क्या करोगे? आप यहां से bond break करोगे, आप देखो को double bond है, pi bond है, pi bond कैसा होता है, weak bond होता है, कोई ना कोई सा bond break करना ही पड़ेगा, तो आप यहां पर कौन सा break करोगे, यह वाला bond break करोगे, जब यह वाला bond break होगा, तो आपको कुछ इस तरह से bond break होगा, कहां, इस तरह से आपको यह bond break होगा जब यह यहां पर क्या आ रहा है नेगेटिव आ रहा है और इस पर पॉजिटिव आ रहा है तो यह वाला जो आपका यह वाला देखो यहां से जो ह निकला है इस पर नेगेटिव छोड़ गया इस पर तो नेगेटिव छोड़ गया यह वाला है इस ओएच के साथ चला जाएग आप बाहर, लेकिन यहाँ पर क्या बचेगा NH, देखो जैसे मा अगर यहाँ पर लिखूँ NH, यह आपका CH है, यह R है, यह आपका CO ग्रूप है NH, आप पर कम्बाइन कर दिया है, यह आप खोल दिया है, ऐसी कोई दिक्कताली बात नहीं है, कैसे भी लिख सकते हो, CH, R-O, NH, CH, CH, R-C-O, CH, clear है, यह तो हो गए इतनी बात, अब देखो, यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है, पॉजिटिव, यहाँ पर आ रहा है, नेगिटिव, तो यह NH किसके साथ बांड बनाएगा, इसके साथ बांड बनाएगा, कहा बनाएगा, इसके साथ बांड कैसे, यह हो गया carbon, यह हो गया हैं पर क्या carbon आ गया, carbon के साथ कौन जुड़ा हुआ है, double bond से S जुड़ा हुआ है, और इसके साथ single bond से कौन जुड़ा हुआ है, N, और इस N पर कैसा है, negative है, इस वाले positive को क्या करेगा, अपनी तरफ attract कर लेगा, तो यहाँ पर क्या जाएगा, NH, और य लेकिन यह जो आपका admins method है, यह अभी यहाँ पर खतम नहीं होता है, यह बहुत बड़ा method है, इसमें कुछ steps को दोहराना पड़ेगा, कुछ steps को करना पड़ेगा, तब जाकर यह complete होगा, अभी आप क्या करोगे, अभी आप इतने का screenshot लो, यह आपने ions बनाने तो सीख ली हो यह आपका thaiouria बना हुआ है, यह जो आपका group है, यह क्या है, थायो यूरिया, थायो यूरिया group है, अब इसके next step में क्या करोगे, देखो मैं reaction उपर को लिख रही हूँ, लेकिन आप जब notebook में से note down करोगे, इसके आगे लिखना या नीगी नीचे की तरफ, नीचे स्पेस इसके लिए reaction हम क्या कर रहे है, थोड़ी सी उपर को लिख रहे है, अब देखो इसमें क्या करोगे, आप HCL लोगे या फिर acetic acid लोगे, इनकी presence में आपको क्या करानी है, इसके आगे की reaction करानी है, अब देखो यहां से क्या होगा, यहां से जैसे आपका यहां पर यह group है, अ इसके साथ जुड़ जाएगा, यह इसके साथ जुड़ जाएगा, कैसे जुड़ेगा, यह जो आपका carbon है न, जैसे हम इसको अभी ऐसे रखेंगे, तो carbon की valency पूरी करने के लिए, यह carbon यहां से घूमके, sulfur के साथ bonding कर लेगा, किस तरह से bonding करेगा, अभी बताएंगे, आपक और क्या है, S है, क्या है, यह sulfur जुड़ा हुआ है, यहां से, और यहां पर आपका क्या है, यहां पर आपका N, इससे कौन जुड़ा हुआ है, यह वाला group जुड़ा हुआ है, यह क्या है, आपका CHR है, यहां पर CHR है, और यह वाला CO group जो है, यह वाला CO group इस तरह से रखा bonding कर रहा है समझ में आ गई देखो दुबारा से देख लो देखो यह आपका जो है यह फिनायल गुरूप ऐसे का इसी यह आपका एनेच ऐसा का इसी यह सी जो है हमने यहां पर बॉंड को क्या किया है बॉंड को ब्रेक किया यह यहां पर क्या है पाई बॉंड है बॉंड को ए यहां पर यहां पर इसको बौर्ण को ब्रेक करेंगे करेंगे और यहां पर आपका पॉजिटिव तो जब यह क्या हो जाए आपस में बॉंड बना लेंगे, यहां से बॉंड रेक होगा, यहां बन जाएगा, ठीक है, यहां भी H वहार है, यह वाला CHR गूरूप यह रहा, कहां, यह रहा, CHR गूरूप, इसके साथ कौन जड़ा होगा है, सिंगल बॉंड से CO, अब यह CO, और इस सल्फर की हमने क्या करा बॉंड यह वाला जो है, इस बाकी के साथ चला जाएगा, कैसे यह बन जाएगा, आपका यहां से, N, H to 1, H यह है, और 1, H यह वाला आजाएगा, यह वाला है, ठीक है, और यहां से क्या आजाएगा, बाकी की चीज आपकी, ऐसे कैसी ही आजाएगी, यह हो गया, CHR डैश, C क्लियर हो गया, और यह आपका कहा जाता है, थाया जोलोन, यह हमने बताया था, थायो यूरिया, तो यह हो जाएगा, थाया जोलोन, थाया जोलोन, क्लियर है, स्क्रीन शॉट लो, अब इस स्टेप का भी, अब इसके बाद देखो, almost reaction complete हो चुकी है, अब इस थाया जोलोन का करेंगे, हम rearrangement, इसे छोड़ दो, हम इसकी जरूरत नहीं है, हमारा anti-terminal इसमें जुड़ गया आके, इतना हमारे लिए काफी है, अब इस थाया जोलोन को करेंगे, हम rearrange, rearrange कैसे करोगे, यह जो हमने यहाँ structure बनाई हुए, इसको बनाओ, molecules को rearrange करेंगे, ठीक से रखेंगे, यह हो गया आपकी structure, यहाँ पर आपका क्या जुड़ा हुआ है, यहाँ पर आपका जुड़ा हुआ है, अब हम इसको इस तरह से घुमा कर, खोल कर, यह जोड़ कर, जैसे भी लिखना, बता, कहना चाहो, वो करेंगे, अब यहाँ से आपका जुड़ेगा N, यह आपका क्या है, यहाँ पर C है, तो यहाँ से यह आपका क्या गया, कार्बन, अब इस कार्बन के साथ कौन जुड़ा हुआ है, सल्फर, अब हम arrangement कर रहे है, rearrangement, bond को तोड रहे है, जोड रहे हैं, और अपनी मर्जी से जो CH और यह हो गया R, अब इस CH से कौन जुड़ेगा, इस CH से जुड़ेगा आपका यह वाला CO, अभी तो यह वाला CS जोड़ा, यह वाला CO जोड़ेंगे, कैसे जुड़ेगा, यह आपका यहाँ पर जुड़ेगा, C, double bond हो आजाएगा, और यह वाला N, यह वाले C से इस तरह स ठीक है, अब इसका नेम क्या है, देखो NCS है, तो यहाँ से है थायो, क्या जाएगा, थायो, अब देखो इसको कहा जाएगा, यह जब मिल जाता है, तो यह यहाँ से हो जाएगा, थायो हाइडिन टॉन, क्या हो जाएगा, थायो हाइडिन टॉन, एन टर्मिनल, एन टर्मिन Federal Amino Acid क्या हो जाएगा? यह इसका नेम हो जाएगा N Terminal Amino Acid यह हो जाएगा इसका आपका नेम ठीक है? तो यहाँ से यह first step तो हो गया complete, first step में जैसे आपकी यह दो step हो गये थे जैसे N Terminal के लिए N Terminal हो गया गया complete अब इसके बाद है आपका C Terminal C-Terminal भी करेंगे इसमें आज ही आप इसका screenshot लीजे N-Terminal हो गया complete इसके बाद C-Terminal बताएंगे देखो अब इसमें C-Terminal amino acid के साथ reaction मैंने एक reaction लिख दी है पहले ही ताकि इसमें time बच सके आगे ठीक है देखो इसमें क्या है बाइ थायो हाइडिन टॉन अब इसमें हम क्या करेंगे थायो हाइडिन टॉन के तुरू ही यहां पर reaction कराएंगे यह method का नेम है थायो हाइडिन टॉन अब यहां पर हमने क्या लिया है यहां पर यह आपका वही प्यप्टाइड जो अब तक लेते आयो है यह आपका एंट टर्मिनल है यह आपका C-Terminal है यह बात आप सभी बिलकुल अच्छे से जानते हो जिसमें आपका NH2 ग्रूप N-Terminal जिसमें आपका कार्वॉक्स लिंग रूप फ्री हो जिस साइड वो आपका सी टर्मिनल प्रेजेंट होगा महाँ पर ठीक है अब देखो यहाँ पर हम सबसे पहले इसकी रियक्शन कराएंगे अगे मिल सके रियक्शन करने के लिए तो फिर्स्ट स्टेप में हमने क्या किया सी सिक्स एच फाइफ सी ओ गुरूप है यह आपका यहां पर आकर जुड़ जाएगा और इसका एक एच इसके एक सील के साथ रिमूव हो जाएगा तो यहां से आपका कुछ इस तरह से बन जाए क्या करोगे इसके बाद नोट कर लिया होगा यह अब इसके बाद आपको करनी है इसकी रियक्शन अमोनियम थायो आइसो साइनेट के साथ यानि कि एनेच पोर एनसी एसके साथ आप इसकी रियक्शन कराओगे तो अब इसका सी टर्मिनल वाला गुरूप पार्टिसिपेट करेगा reaction के अंदर किस तरह से हो जाएगा ये ये आपका ऐसे कैसी रहेगा ये हो गया c6 h5 c o n h अभी ये ऐसे जुड़े ही रहेगा अगले step में यह लगोगा r c o n h ये हो गया c h या r dash ये c o अब इसका n ये वाला गुरूप participate करेगा न ये इसका n किसके साथ जुड़ेगा पहले तो आपका ये c h के साथ जुड़ा हुआ है ये आपका क्या है यहाँ पर r double dash है ये हो गया r double dash अब इसका ये c o है ये वाला c o किसके साथ जुड़ा हुआ है ये वाला c o ऐसी जुड़ा हुआ है ये हो गया c o अब किसके साथ reaction करेगा ncs के साथ reaction कर रहा है यह कैसे देखो यह NCS है यह यहाँ पर carbon से जुड़ेगा यह carbon किस से जुड़ा हुआ sulphur से और यह किस से जुड़ा हुआ n से और यहाँ पर h reaction को balance करने की ज़रूरत नहीं है कभी आप सोचो कि reaction balance करें यह करें अगर balance करने पर उतर जाओगे तो reaction में उल्चही रह जाओगे ठीक है बस अपना main compound याद रखना कि आपका यहां से क्या बनेगा ठीक है यह हो गई reaction का second step first step और यह second step अब इससे अगले step में आपने क्या करना है एन्ने ओएच मिलाना है एन्ने ओएच मिलाने पर क्या ह यहां से ब्रेक हो जाएगा यहां से ब्रेक हो जाएगा यहां से ब्रेक हो जाएगा और तब आपका N टर्मिनल और C टर्मिनल दोनों separate हो जाएगे इसे नोट डाउन करो फिर इसके आगे वाला step बताते हैं आपको लिखो पहले बिटा इसको करो अब इसमें आगे किसके तो यहां से क्या होगा C6H5 यह आपका CO यह NH और यह CH इससे जुड़ा हुआ अगर आगे क्या है इसमें CO, NH, CH, R' और यह है CO ठीक है यहां तक कहुंच गए CO अब यहां पर इसके साथ कौन जुड़ जाएगा इसका OH जुड़ जाएगा यहां से ठीक है अब इसके बाद यह वालत जो आपका ग्रुप है एन्न ए ओच के साथ जब आप इसकी रियक्शन खराऊ तो यहां से आपका यह चीज separate हो जाएगी, यहां से आपका क्या है, N है, यह CH है, इसके साथ कौन जुड़ा हुआ है, R double dash जुड़ा हुआ है, यहां पर है आपका CO, और इधर कौन जुड़ा हुआ है, NH, और NH से कौन जुड़ा हुआ है, यह आपका CS, और यहां पर आपका H आज जाएगा, जब आपका क्या बना था, जब हम N-terminal की बात कर रहे थे, थायो, हाइडेंट ओन, N-terminal के लिए बना था, यह बना है, आपका थायो, हाइडेंट ओन, और C-terminal, अमीनो ऐसे, तो यहां से आप इसका नेम लिख सकते हो, थायो, हाइडेंट ओन, C-terminal, C-terminal, दिख रहा है यहां से, हाँ, दिख रहा है इतना तो, C-terminal, अमीनो ऐसेड, C-terminal, अमीनो ऐसेड, ठीक है, यहो गया, इसका कौन सा स्टेप है, नेक्स्ट वाला स्टेप है, अब यहां पर अभी यह चीज खतम नहीं होती है, अभी हम क्या करेंगे, इससे थोड स्टेप बता दें आपको, पहले बटा आप इसे नोट डाउन करो, इसके बाद हम इसकी रियक्शन कराएंगे, किसके साथ रियक्शन कराएंगे, आप इसकी रियक्शन कराओगे, बी ए ओ एच के होल टॉइस के साथ, ठीक है, नोट डाउन करो पहले से, देखो अब इसमें आगे आगे क्या है इसमें इस step में आप जो आपका यह क्या बना है थायो हाइडिन टॉइन बना है अब इसके बाद आप यहां से क्या करोगे इसके बाद आपने करना है बी ओ एच का होल्ट जैसे भी बताया इसके साथ reaction करोगे तो बिटा आपका यहां से यह चीज अलग हो है यह डबल डैस जुड़ा हुआ है अब इसके साथ कौन है यहां पर सी ओ ग्रूप है और एक ओएच ग्रूप आपका यहां से आ जाएगा और बचीवी जो भी चीज है जैसे यहां पर आपका ओएच का ट्वाइज है इसको कैसे लिख सकते हो ओएच ओएच इस तरह से लि यहां से आपका फ्री कारवॉक्सली ग्रूप अलग है तो यहां से आपकी रियक्शन भी होती है अब इसमें आप देख रहे होंगे कारवॉक्सली ग्रूप नहीं है तो यह सी टर्मिनल आप इसका डेरिवेटिव वह सकते हो कि यह सी टर्मिनल का डेरिवेटिव है लेकिन ह अब देखो इसका next है B method है by enzyme carboxy peptidase इसमें आपको क्या करना है enzyme की presence लेनी है कोई भी enzyme यह ले सकते हैं यहां से enzyme की presence लेनी है enzymatic cleavage enzymatic cleavage cleavage ठीक है अब यहां से आपको क्या करना है देखो जब आप किसी भी enzyme की presence में आप यहां से reaction कराते हो तो आपका यहां से bond break होता है जो आपका bond break होता है यह आपका N terminal और C terminal दोनों को पूरी तरह से separate कर सकता है तो यहां से यह जो आपका यह वाला bond है जो आपका N terminal है यह जो आपका N terminal यह हो गया C terminal यह हो गया तो C terminal वाला जहां पर आपका complete हो रहा है वहां से आपका यह bond break कर देगा जब यहां से यह bond break हो जाएगा, यह चीज बिलकुल separate हो जाएगी, यहां से आपका क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा NH2, CH, यह R है, यहां पर यह CO, NH, यह आपका CH, R, और यह हो गया आपका CHH, और इसी तरह से यहां पर जो यह separate होता है, NH2 आजाता है, reaction balance अपने आप हो जाती यह जब आप enzyme के साथ reaction कराते हो, किसी भी चीज की, तो यहां से क्या जाएगा, R double dash, और यह हो गया, C double हो है, यहां से बन जाता है C terminal amino acid, क्या बन जाता है, C terminal amino acid, इसी के साथ बिटा, आपकी जो reaction है, यह हो गई है complete, अब इसके बाद जो हैं आपके, इसमें conversion है, या फिर peptide को dipeptise में, यह अब तक जो पढ़ रहे हैं, यह जो है, यह simple peptide है, अब सोचर dipeptise कैसा होगा, यहां पर यह जो peptide होती है, इसलिए समझाने में time लग गया, reaction चाहरी है इसमें, जादे reaction निया है, पर देखो कितनी लेंदी है, समझाने में time लगता है इसको, तो वो और Instagram ID है, physics underscore guru underscore India, आपके जो भी questions है, आप महाँ पर message करके पूछ सकते हो, और Telegram चैनल बना हुआ है आप लोगों के लिए, जिसमें आपको daily classes की update time to time मिल जाएंगे, वहां से आप चेक कर सकते हो, और Telegram चैनल जाइन करने के लिए, प्ले स्टोर से Telegram इंस्टॉल करना, सर्च करना, उस पर physics guru India, पहले उस पर ID बनाना, फिर search करना, physics guru India, आपको चैनल मिल जाएगा, वहां से आप add हो सकते हो, बाकी चीज़े करेंगे next turn पर, आज करेंगे, बस इतना ही, thank you so much.